दोस्तों, आज के इस Video के द्वारा हम इस Smart timer का वर्किंग, wiring और इस timer में हम किस प्रकार से टाइमिंग का प्रोग्रामिंग करते हैं उसके बारे में सीखने वाले हैं। ये जो Smart timer है, इस टाइप के timer का उपयोग मोस्टली हम किसी street light को चालू और बंद करने के लिए करते हैं। साथ ही साथ में इसका उपयोग आप किसी Sign Board को चालू बंद करने के लिए, Water Pump के लिए, स्कूलों में जो बेल होता है यानी कि इलेक्ट्रॉनिक बेल होता है, उस बेल को भी रिंग करवाने के लिए आप इस टाइप के timer का उपयोग कर सकते हो। ये जो हमारे पास में timer है, इस timer को Ocelli कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इस timer में यदि आप डायरेक्टली किसी लोड को कनेक्ट करके चालू और बंद करना चाहते हो तो इस कंडीशन में इसके साथ में आप 6 एम्पियर के लोड को डायरेक्टली आप चालू और बंद कर सकोगे। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं wiring का। तो wiring करना बहुत ही सिंपल है। आपको क्या करना होगा, ये जो timer है इस timer के साथ में आपको दो केबल मिलेगा। ये जो फर्स्ट केबल है, इस केबल में आपको इनपुट पावर सप्लाई देना होता है। तो इसमें जो दो वायर होगा इसको ले जाकर डायरेक्टली किसी एमसीबी के साथ कनेक्ट कर दीजिएगा। उसके बाद जो आपका आउटपुट केबल होगा इसको ले जाके जिस भी लोड को आप चालू और बंद करना चाहते हो, अभी के टाइम पे मैं इस लैंप को चालू और बंद करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, इसका जो आउटपुट केबल है इसको ले जाके इस लैंप के साथ कनेक्ट कर दूंगा। अब ये जो मेरा लैंप है, ये लैंप हमारा इस timer के द्वारा ऑटोमेटिकली चालू और बंद हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यदि आप किसी हैवी लोड को इस timer के द्वारा चालू और बंद करना चाहते हो तो इस कंडीशन में आप इस टाइप का एक कॉन्टेक्टर इस्तेमाल कर लीजिएगा। आपका जो कॉन्टेक्टर है इसका जो ए वन और ए टू टर्मिनल होता है इसमें दो वायर को कनेक्ट कर दीजिएगा और इन दोनों वायर को ला के आपको जो हमारा timer है इस timer का जो आउटपुट केबल होता है यानी कि ये वाली, इस केबल के साथ इन दोनों वायर को कनेक्ट कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे इनको कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, कनेक्ट करने के बाद यदि हमारा timer का टाइम कंप्लीट हो जाएगा तो इस कंडीशन में आप देखोगे जो हमारा कॉन्टेक्टर है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। आप देख सकते हो हमारा कॉन्टेक्टर ऑन और ऑफ हो रहा है। ठीक है, अब ये जो हमारा timer है इस timer में हम किस प्रकार से प्रोग्रामिंग करेंगे उसको समझ लेते हैं। देखिए, इस timer को जब आप देखोगे तो इसमें आपको कोई भी बटन नहीं मिलेगा, यानी कि इसमें प्रोग्रामिंग करने के लिए आपको आपका मोबाइल या फिर आप किसी कंप्यूटर के जरिए इसमें प्रोग्रामिंग कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे लैपटॉप के जरिए आपको पूरा प्रोग्रामिंग को एक्सप्लेन कर देता हूँ। इस timer का प्रोग्रामिंग करने के लिए आप इसके यूजर मैनुअल को पढ़ के बहुत ही आसान तरीके से प्रोग्रामिंग कर सकते हो, लेकिन मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा अच्छे तरीके से इस Video के माध्यम से। देखिए, सबसे पहले तो आपका जो पीसी है या फिर मोबाइल है उसको ओपन कर लेना है। मोबाइल को या फिर आपके कंप्यूटर को ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे वाईफाई नेटवर्क को ऑन करना है। वाईफाई को ऑन करने के बाद आप देखोगे यहाँ पे आपको Ocelli W T zero four four six करके एक वाईफाई सिग्नल मिलेगा। इस वाईफाई सिग्नल पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको कनेक्ट पे क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपसे एक पासवर्ड पूछा जाएगा। यहाँ पे पासवर्ड हमें इस timer पे जो लिखा हुआ होता है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक पासवर्ड लिखा गया है, इस पासवर्ड को आपको एंटर करना होता है। तो मैं यहाँ पे इस पासवर्ड को एंटर कर देता हूँ। पासवर्ड को लिखने के बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। इस पे क्लिक करते ही आप इस timer के साथ में कनेक्ट हो जाओगे। ओके, तो हम यहाँ पे कनेक्ट हो चुके हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है नो इंटरनेट, यानी कि इस timer में प्रोग्रामिंग करने के लिए हमें कोई भी इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है। आप बिना इंटरनेट के ही इसमें प्रोग्रामिंग कर सकते हो। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि आपका जो भी ब्राउज़र हो, जिस भी ब्राउज़र के द्वारा आप इसका प्रोग्रामिंग करना चाहते हो उसको आप ओपन कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। तो मेरा क्रोम ब्राउज़र ओपन हो चुका है। अब ये जो हमारा सर्च बार है इसमें आपको टाइप करना होगा, आपको यहाँ पे लिखना होगा one ninety two point one sixty eight point four point one. Okay, इसको लिखने के बाद आप इसको सर्च कर दीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा जिसमें लिखा होगा WIFI Timer और यहाँ पे Ocelli लिखा हुआ है, यानी कि Ocelli कंपनी का जो हमारे पास में timer है इस timer के साथ में हम कनेक्ट हो चुके हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है कनेक्टेड। अब इस पेज में आप देख सकते हो यहाँ पे टाइम बताया गया है, यहाँ पे इस timer का नाम है।
ये जो आप टाइम लिखा हुआ है इसका मतलब ये होता है कि इस timer को हमने कब से पावर सप्लाई को कनेक्ट करके रखे हैं। जब आप इस timer को पावर सप्लाई कनेक्ट कर दोगे तो इसका अप टाइम का जो काउंटडाउन है वो स्टार्ट हो जाएगा।
इसके बाद इस timer के अंदर में एक बैटरी लगाया गया है, उस बैटरी का वोल्टेज कितना है आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। इसके बाद इस timer को आप किस प्रकार से ऑपरेट करवा रहे हो उसका डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद जब भी आपका timer आउटपुट कमांड को जनरेट करेगा, यानी कि आपका यदि लोड ऑन है तो इस कंडीशन में आपको यहाँ पे ऑन का इंडिकेशन मिल जाएगा, यानी कि जब हमारा लोड ऑन होगा तो ये ऑन रहेगा और यदि हमारा लोड जो है वो ऑफ रहेगा तो उस कंडीशन में यहाँ पे ऑफ लिखा हुआ रहेगा। ठीक है, अब जब भी आप कभी इस timer का फर्स्ट टाइम उपयोग करने जाओगे तो इस कंडीशन में आपको सबसे पहले जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ पे इसका पासवर्ड को चेंज करना चाहते हो तो आप पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है एशिया। इसके बाद यहाँ पे हमें टाइम जोन को सेलेक्ट करना पड़ता है। इंडिया में कोलकाता का टाइम जोन रहता है तो मैं इसको सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद सेव वाले बटन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा। पासवर्ड को एंटर करने के बाद आप ओके वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। ओके पे क्लिक करते ही आपका जो ये प्रोग्रामिंग है वो सेव हो जाएगा। अब यहाँ पे आ गए हम मैनुअल मोड पे। मैनुअल मोड का मतलब होता है यदि आप इस लोड को डायरेक्टली चालू और बंद करना चाहते हो, यहाँ पे आप यदि बटन को प्रेस करोगे तो आपका लोड ऑन हो जाएगा और इसी पे प्रेस करने के बाद लोड हमारा ऑफ हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पे एक पल्स timer दिया गया है, यानी कि यदि आप यहाँ पे टाइम को सेट कर देते हो, जितना भी आप टाइम सेट करोगे उतने देर के लिए हमारा लोड ऑन होगा। यहाँ पे मैंने टाइम सेट कर दिया, आप देखोगे जो मेरा लोड है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। अब ये जो मेरा लोड है वो 5 मिनट के लिए ऑन रहेगा क्योंकि मैंने इस पल्स timer में 5 मिनट का प्रोग्रामिंग किया हूँ। यदि आप यहाँ पे टाइम चेंज कर दोगे, यानी कि मान लीजिए आपको 30 मिनट के लिए इस लोड को चालू करना है, तो आप यहाँ पे पल्स timer में 30 मिनट सेट कर दीजिए। इसको सेलेक्ट करने के बाद जो भी आपका लोड होगा वो 30 मिनट के लिए रन होगा, ठीक है। इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपके पास में दो और बटन है। यहाँ पे जो परमानेंट ओवरराइड लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है आपका जितना भी प्रोग्रामिंग है उसको यदि पूरा का पूरा क्लियर करना चाहते हो तो इस पे क्लिक करके आप परमानेंटली ओवरराइड कर सकते हो, यानी कि पूरा क्लियर कर सकते हो। इसको आप हमेशा ग्रीन पे ही रहने दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक और बटन मिलेगा जिसमें लिखा हुआ है ऑन ऑफ बटन डिसेबल। ये जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन को यदि आप इनेबल कर देते हो तो इस कंडीशन में क्या होगा, यदि आप इस timer के ऊपर वाले हिस्से पे यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है ऑन ऑफ रिसेट, यदि आप यहाँ पे तीन सेकंड के लिए टच करोगे उसके बाद रिलीज कर दोगे तो आपका लोड ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। इसी प्रकार से इसको बंद करने के लिए तीन सेकंड के लिए आप यहाँ पे टच करिए, उसके बाद रिलीज कर दीजिए, आपका लोड ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। यानी कि मैनुअली ऑन और ऑफ करने के लिए हम इस टच सेंसर का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो बटन है इसको इनेबल ही छोड़ देते हैं। अब ये जो timer है इसमें प्रोग्रामिंग करने के लिए आपको तीन ऑप्शन मिलता है, क्रोनो, cyclic, एस्ट्रो। अब इन तीनों का काम क्या है समझ लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं CRONO MODE का। नॉर्मली हम किसी भी timer में ऑन टाइम और ऑफ टाइम का प्रोग्रामिंग करते हैं, यानी कि जो भी हमारा लोड है इसको हमें कितने बजे चालू करना है और इसको हमें कितने बजे ऑफ करना है उसका हम टाइम सेट करते हैं। तो यहाँ पे जो CRONO MODE है इसमें भी सेम चीज़ किया जाएगा। तो मैं चाहता हूँ कि मेरा जो ये लोड है, ये लोड मेरा Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे को ऑपरेट हो, संडे को ऑपरेट नहीं कराना। तो मैं यहाँ पे सिक्स डे सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे मैं टाइम सेट कर दूंगा। मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पे मुझे दस बज के तीस मिनट पे इस timer को ऑन करना है। उसके बाद यहाँ पे मुझे ग्यारह बज के तीस मिनट पे इसको ऑफ करना है। तो मैं यहाँ पे टाइम सेट कर दिया। इसके बाद यदि आप इस timer में और भी प्रोग्रामिंग करना चाहते हो तो प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करके आप यहाँ पे डे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप टाइम सेट कर दीजिएगा कितने बजे आपको timer को ऑन करना है और कितने बजे आपको timer को ऑफ करना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे ए एम पी एम को भी सेलेक्ट कर लीजिएगा और जितना भी आपको प्रोग्रामिंग करना है प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करके प्रोग्रामिंग करते चला जाइएगा। यदि आपको प्रोग्रामिंग को डिलीट करना है तो डिलीट वाले बटन पे क्लिक करके इसको डिलीट भी कर सकते हो। मैं अभी दो प्रोग्रामिंग कर दिया और प्रोग्रामिंग करने के बाद सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो प्रोग्रामिंग हमारा सेव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ आ गया पोस्टिंग क्रोमो timer, यानी कि हमारा प्रोग्रामिंग सेव हो चुका है, ठीक है।
अब इसके बाद यदि आप इस cyclic timer का उपयोग करते हो तो क्या होगा समझ लेते हैं। देखिए, कभी-कभी क्या होता है, जो भी हमारा लोड होता है इसको हमें किसी पर्टिकुलर टाइम के लिए चालू करना है और पर्टिकुलर टाइम के लिए बंद करना है, यानी कि जो हमारा ऑन ऑफ ऑन ऑफ का साइकिल है उसको कंटिन्यूसली रन करवाना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे टाइम को प्रोग्राम कर सकते हैं। आप यहाँ पे आवर सेलेक्ट कर लीजिएगा, कितने आवर के लिए आपको ऑन करना है। मैं अभी के टाइम पे आपको 10-10 सेकेंड के लिए ऑन और ऑफ करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ऑन टाइम में मैंने 10 सेकेंड सेलेक्ट कर लिया और ऑफ टाइम में भी 10 सेकेंड सेलेक्ट कर लिया। आप यहाँ पे मिनट को भी सेलेक्ट करना चाहो तो कर सकते हो। अब मैं इसको सेव कर दूंगा। सेट करने के बाद आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो कि सबसे पहले आपका timer ऑन होगा या ऑफ होगा। आप ऑफ करोगे तो आपका timer पहले ऑफ रहेगा, फिर उसके बाद ऑन होगा। ऑन कर दोगे तो ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ होगा, ठीक है। इस प्रोग्रामिंग को सेव करने के बाद आप देखोगे जो हमारा लोड है, लोड अभी ऑन हो चुका है, ठीक है। अब ये जो मेरा लोड है वो 10 सेकेंड के लिए ऑन रहेगा और जैसे ही टाइम कंप्लीट होगा तो ये जो मेरा लोड है वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। अब ये जो लोड है हमारा 10 सेकेंड के लिए ऑफ रहेगा, 10 सेकेंड के बाद दोबारा ऑन हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो जो भी हमारा लोड है वो ऑन ऑफ हो रहा है। यहाँ पे टाइमिंग थोड़ा ज़्यादा है, मैं आपको कम करके दिखा देता हूँ। 2 सेकेंड के लिए ऑन और 2 सेकेंड के लिए ऑफ। इसको मैं सेव कर देता हूँ। अब आप देखोगे कि ये जो मेरा लोड है वो 2 सेकेंड के लिए ऑन होगा और 2 सेकेंड के लिए ऑफ होगा। ये जो साइकिल होगा वो कंटिन्यूअसली चलता रहेगा। इसके अलावा आपको यहाँ पे एक रन ऑलवेज का बटन मिल रहा है, इस पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें आप ये सेट कर सकते हो कि आपको कब ऑन ऑफ ऑन ऑफ करवाना है, यानी कि जो हमारा timer है इस timer को हमें कब चालू बंद चालू बंद करवाना है उसका हम यहाँ पे पूरा टाइमिंग को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी टाइम हो रहा है चार बज के उनतीस मिनट, तो मैं यहाँ पे जीरो फोर और यहाँ पे ट्वेंटी नाइन, ठीक है, थर्टी सेलेक्ट कर लेता हूँ। थर्टी मिनट सेलेक्ट कर लिया। अभी पीएम हो रहा है तो मैं यहाँ पे पीएम कर दिया। इसके बाद जो ऑन ऑफ ऑन ऑफ का साइकिल होगा उसको मुझे चार बज के इकतीस मिनट तक करवाना है, यानी कि एक मिनट के लिए मुझे ऑन ऑफ ऑन ऑफ करवाना है। कितना समय के लिए, तो हम यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हैं। मैं अभी दो सेकंड के लिए ही करके दिखाता हूँ, और भी आप यहाँ पे प्रोग्रामिंग कर सकते हो। इसको मैं सेव कर देता हूँ। अब इसको सेव करने के बाद आप देखोगे जो भी मेरा लोड होगा वो दो सेकंड के लिए ऑन होगा और दो सेकंड के लिए बंद होगा। ये जो साइकिल है वो कंटिन्यूअसली वन मिनट के लिए चलेगा, क्योंकि हम यहाँ पे एक मिनट के लिए प्रोग्रामिंग सेट किए। चार बज के तीस मिनट पे प्रोग्रामिंग हमारा ऑन हुआ और चार बज के इकतीस मिनट पे हमारा जो लोड होगा वो पूरा का पूरा ऑफ हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपके पास में एक और ऑप्शन होता है एस्ट्रो, यानी कि एस्ट्रोनॉमिकल। यदि आप चाहते हो कि आपका जो timer है वो ऑटोमेटिकली सनसेट होने पे लोड को ऑन कर दे और सनराइज होने पे लोड को बंद कर दे, तो आप एस्ट्रोनॉमिकल टाइमिंग को सेट कर सकते हो। एस्ट्रो मोड में आने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पे लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को एंटर करना पड़ता है। लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड आपके गूगल मैप पे आप देख सकते हो कि आपके एरिया का लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड क्या है, उसको आप यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है। इसको लिखने के बाद आप यहाँ पे ये सेलेक्ट कर सकते हो कि सनसेट होने के टाइम पे ही आपके timer के द्वारा किसी लोड को चालू करना है या फिर उसमें कुछ हम टाइम चाहते हैं। मान लीजिए कि आपको केवल सनसेट के करेक्ट टाइम पे आपके लोड को चालू करना है और सनराइज होते ही आपको लोड को ऑफ करना है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, ये जो timer है इसमें आप जीरो सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। जीरो सेलेक्ट करने के बाद सेव timer पे क्लिक कर दीजिएगा। इसको क्लिक करते ही आपका पूरा प्रोग्रामिंग हो गया, यानी कि आपका जो लोड होगा वो सनसेट होते ही ऑन हो जाएगा और जैसे ही सनराइज होगा तो तुरंत ऑफ हो जाएगा। अब यदि आप चाहते हो कि सनसेट होने से पहले ही इसको ऑन करना, तो आप यहाँ पे टाइम को सेट कर सकते हो। यहाँ पे आप आवर सेलेक्ट कर सकते हो और यहाँ पे मिनट। इसी प्रकार से सनराइज का भी हम यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि एक घंटे पाँच मिनट के बाद मेरा जो लोड है वो ऑफ हो, जब सनराइज हो जाए तो मैं यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद सेव timer पे क्लिक कर दिया, उसके बाद सेव लॉग पे इसको क्लिक करते ही आपका पूरा प्रोग्रामिंग हो गया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस timer का वर्किंग, wiring और प्रोग्रामिंग हम किस प्रकार से करते हैं उसको आप समझ गए होंगे। दोस्तों यदि आप इस Smart timer को बाय करना चाहते हो तो पूरा डिस्क्रिप्शन में मैं डिटेल दे दूंगा, उस लिंक के जरिए आप डायरेक्टली इस timer को बाय कर सकते हो। इस Video को देखने के लिए धन्यवाद।